आज के इस वीडियो में देखिए, आज का हमारा प्रश्न है, आयात शुल्क से आप क्या samajhte hain? तो आज के इस वीडियो में हम आयात शुल्क समझेंगे। तो चलिए समझते हैं हम क्या है आयात शुल्क। तो देखिए, आयात क्या है? किसी वस्तु को देना, शुल्क यानी कि उस वस्तु से कर लेना यानी कि ऋण लेना। जैसे कि किसी व्यक्ति ने किसी दूसरे व्यक्ति को पाँच हज़ार रुपये दिए, कितने परसेंट पर? दो परसेंट पर। देखिए, दो परसेंट के ब्याज से उसने किसी व्यक्ति को पाँच हज़ार रुपये दिए, तो पाँच हज़ार रुपये पे आप समझ लीजिए दो हज़ार रुपये बने। तो उसी वस्तु से कर वसूलना ही क्या कहलाता है? आयात शुल्क। जैसे कि उसने पाँच हज़ार रुपये दिए तो उसी पैसे से उसने दो हज़ार रुपये भी कमा लिए, यानी उससे उसने कर ले लिया, यानी कि ऋण ले लिया। तो यही तो है आपका आयात शुल्क कि चीज़ से, उसी चीज़ से वसूल किया जाने वाला जो कर है, जो ऋण है, उसी को हम आयात शुल्क कहते हैं। तो चलिए देखते हैं हम इस प्रश्न का उत्तर। तो देखिए, आयात शुल्क किसी दूसरे राष्ट्र से आने वाली चीज़ों पर वसूल किया जाने वाला शुल्क। देखिए, आयात शुल्क क्या है कि आयात शुल्क किसी दूसरे राष्ट्र से जो आने वाली चीज़ों पर वसूल किया जाने वाला शुल्क यानी कि ऋण, और यह कर या शुल्क उस जगह लिया जाता है। यह जो शुल्क है, जो कर है, वहाँ उस जगह लिया जाता है जहाँ से वस्तु देश में आती है, अर्थात सीमा पर, बंदरगाह पर या हवाई अड्डे पर। तो जहाँ पर देश की सीमा होती है, जहाँ पर माल भरा या उतरा जाता है या हवाई अड्डे पर, वहाँ पे इस कर को वसूल किया जाता है। तो ये हमारा आयात शुल्क कि आयात शुल्क किसी दूसरे राष्ट्र से आने वाली चीज़ों पर वसूल किया जाने वाला कर। यहाँ कर या शुल्क उस जगह लिया जाता है कि जहाँ से वस्तु देश में आती है, अर्थात सीमा पर, बंदरगाह पर और हवाई अड्डे पर, कहीं पर भी यहाँ कर वसूल लिया जाता है। तो आपको ये प्रश्न अच्छे समझ में आया होगा। बहुत ही सरल है और सिंपल भी है। आपको बहुत जल्दी ये प्रश्न अच्छे से समझ में आ जाएगा। एक दो बार और आप पढ़ेंगे तो और अच्छे से आपको यह कंप्लीट हो जाएगा। तो आप इस प्रश्न का अच्छे से स्क्रीनशॉट लीजिए और देखिए इस प्रश्न को आप अपनी नोटबुक में अच्छे से नोट कीजिए। देखिए, दो नंबर के हिसाब से बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है जो कि आपसे हर साल परीक्षा में पूछा ही जाता है। ये वार्षिक परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो आप इस प्रश्न को अच्छे से कंप्लीट कीजिएगा। आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में नए महत्वपूर्ण प्रश्न के साथ। जब तक आप इस प्रश्न को अच्छे से कंप्लीट कीजिए और अच्छे से याद कीजिए।